Hi friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो में कम्युनिटी शील्ड फुटबॉल मैच इस वीडियो में कवर करेंगे और ये मैच खेला जाएगा मैनचेस्टर सिटी और आर्सेनल एफसी के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और उन ग्यारह में से किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। अब हम इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नजर डालेंगे और वहाँ से ये पता करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो किस टीम के पास विनिंग की पॉसिबिलिटी हाई रहती है। तो चलिए नज़र डालते हैं दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर। तो फ्रेंड्स, इन दोनों टीम के बीच में लास्ट छः हेड टू हेड मैच खेले गए हैं और छः में से छः के छः मैच मैनचेस्टर सिटी ने जीते हैं और ना ही कोई मैच ड्रॉ खेला इसके सामने, ना ही कोई मैच लॉस किया है, बल्कि अटैक वाइज 2.7 गोल पर मैच स्कोर किया है, डिफेंस वाइज 0.5 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। कहने का मतलब जब भी मैनचेस्टर सिटी आर्सेनल के सामने मैच खेलती है अधिकतर मैच जीतती ही है। अटैक वाइज हर मैच में इस टीम के सामने कम से कम दो और कभी कभी तीन या चार गोल भी स्कोर कर देती है। और डिफेंस वाइज ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, हर दो मैच में एक गोल कंसीड करती है, वरना गोल तक कंसीड नहीं करती और मैच को एक तरफा विन कर लेती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच दोनों टीम के बीच में खेला गया वो काफ़ी हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला और उस मैच को मैनचेस्टर सिटी अपने होम ग्राउंड में फोर वन से मैच को विन कर गई। चार गोल स्कोर किए लेकिन डिफेंस वाइज एक गोल कंसीड किया। और अगेन दोनों टीम के बीच में और मैच खेला गया और उस मैच को भी मैनचेस्टर सिटी ने थ्री वन से जीत गया, तीन गोल स्कोर किए लेकिन डिफेंस से एक गोल कंसीड किया। कहना का मतलब मैनचेस्टर सिटी इस टीम के सामने हर मैच में गोल स्कोर भी करती है और डिफेंस वाइज कहीं ना कहीं गोल भी कंसीड करती है, लेकिन मैच को मैनचेस्टर सिटी ही जीतती है। अब आप उससे पिछले क्षेत्र जितने मैचेस इन दोनों टीम के बीच में खेले गए हैं उन सभी को भी चेकआउट कर सकते हो। तो सिटी ने ही हर मैच में जीत दर्ज की है, तो इसलिए मैं आज के मैच में मैनचेस्टर सिटी को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन हम बात करेंगे इन दोनों टीम का जो रीसेंट फॉर्म है उसके अनुसार दोनों टीम का अटैकिंग और डिफेंसिव परफॉर्मेंस कैसा है। तो चलिए नज़र डालते हैं पहले हम मैनचेस्टर सिटी का रीसेंट फॉर्म पर। तो गाइज मैनचेस्टर सिटी ने रिसेंट के छः मैचेस में से चार मैच में जीत दर्ज की है और दो मैच में लॉस भी सामना किया है। अटैक वाइज 1.8 गोल पर मैच स्कोर किया है, डिफेंस वाइज 1.3 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। कहने का मतलब अधिकतर मैच तो विन ही कर लेती है लेकिन अटैकिंग वाइज हर मैच में गोल स्कोर भी करती है, लेकिन फिलहाल के टाइम पर इस टीम का डिफेंस में थोड़ी सी वीकनेस देखने को मिली है, मतलब पर मैच में गोल कंसीड कर देती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच एटलेटिको मैड्रिड के सामने टीम फ्रेंडली खेली और फ्रेंडली मैच की टीम टू वन से हार गई। इस टीम ने उस मैच में भी एक गोल स्कोर किया लेकिन डिफेंस से दो गोल कंसीड किए। और बायर्न म्यूनिख के सामने भी ये टीम फ्रेंडली मैच खेली और उस मैच को ये टीम टू वन से विन कर गई। उस मैच में दो गोल स्कोर किए लेकिन डिफेंस वाइज उस मैच में भी गोल कंसीड किया है। और एक मैच योकोहामा के सामने ये टीम फ्रेंडली मैच खेली और फाइव थ्री से उस मैच को जीत गई। तो रिसेंट के तीन मैचेस इस टीम ने फ्रेंडली खेले और तीनों मैच में गोल स्कोर भी किया है, लेकिन डिफेंस वाइज तीनों मैच में गोल कंसीड भी किया है। और उसे भी मुकाबले ये टीम इंटर मिलान के सामने यूएफए चैंपियंस लीग का फाइनल मैच वन जीरो से विन की थी, याद ही होगा आपको, वो भी हमने वन साइड विन किया था। और उसे भी मुकाबला मैनचेस्टर यूनाइटेड के सामने टीम टू वन से विन की। एक मैच जरूर ब्रेंटफोर्ड के सामने प्रीमियर लीग में खेला, इसने वन जीरो से उस मैच में हार का सामना किया। बल्कि पिछले छः मैच में इस टीम ने ऑलमोस्ट हर मैच में गोल स्कोर भी किया है और डिफेंस वाइज पर मैच में एक या दो गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का इस टीम का डिफेंसिव एवरेज देखने को मिलता है। ओके, तो अब हम बात करते हैं आर्सेनल एफसी का रीसेंट फॉर्म किस प्रकार का है, तो चलिए उस पर भी नज़र डालते हैं। तो गाइज आर्सेनल एफसी रिसेंट के छः मैच खेल चुकी है, छः मैच इस टीम ने चार मैच में जीत दर्ज की है, एक मैच ड्रॉ भी खेला बल्कि एक मैच लॉस भी किया है। अटैक वाइज 2.8 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 1.2 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। कहने का मतलब फिलहाल के टाइम पर अधिकतर मैच या तो ये टीम विन करती है या ड्रॉ खेलती है, लेकिन मैच को लॉस नहीं करती और अटैक वाइज हर मैच में गोल स्कोर भी करती है और डिफेंस वाइज ये टीम कहीं ना कहीं गोल कंसीड करने का एवरेज रखती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच आर्सेनल मोनाको के सामने वन वन से ड्रॉ खेली, बाद मैच पेनल्टी देगा, पेनल्टी में ये टीम फाइव फोर से विन कर गई। एफसी बार्सिलोना के सामने फ्रेंडली मैच खेली और बार्सिलोना जैसी टीम के सामने टीम काफ़ी हाई अटैकिंग खेली और उस मैच को फाइव थ्री से विन कर लिया। और एक मैच मैनचेस्टर यूनाइटेड के सामने टीम टू जीरो से हार गई। उस मुकाबला M L S all stars team के सामने खेली और उसके सामने भी ये टीम जो एम एल एस यानी अमेरिका के जो जितने भी फुटबॉलर्स थे उनके सामने मैच खेली, उसके सामने फाइव जीरो से विन कर गई। और नॉर्थबर्ग के सामने टीम अटैकिंग ड्रॉ खेली, लेकिन इस मैच में हमने वन साइड विन किया था और मेरी प्रेडिक्शन भी आर्सेनल की तरफ थी, लेकिन वन वन ड्रॉ पर ख़त्म हुआ। वॉल्वेस के सामने टीम फाइव जीरो से विन की। तो परफॉर्मेंस अगर रिसेंटली आर्सेनल का देखा जाए तो अटैक वाइज काफ़ी शानदार है और अधिकतर मैच विन भी करती है। डिफेंस को लेकर ये टीम भी कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देती है। तो फाइनली गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच को कौन सी टीम जीतनी चाहिए और इस मैच में एग्जैक्टली कितने गोल होने चाहिए। तो चलिए अब इस मैच को हम प्रेडिक्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस मैच की स्कोर लाइन निकालने से पहले मैं आपको इन तीनों फॉर्मेट को समझाऊंगा और इन तीनों फॉर्मेट को कंपेयर करने के बाद दोनों टीम को, दोनों टीम में से आप आराम से खुद डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है। देखो पहले हमने दोनों टीम की पॉइंट टेबल के बारे में बात नहीं की, लेकिन मैं आपके लिए बता दूं पिछले season Manchester City Premier League की टॉप टेबल टीम थी और इसने एफ ए कप भी विन किया था, यूएफए चैंपियंस लीग भी विन किया था। और इस बार जो आर्सेनल टीम है वो एक थोड़ी सी वीक टीम है, वरना आर्सेनल भी काफ़ी बेहतरीन टीम है। पिछले सीजन इसने भी काफ़ी अच्छा स्टार्ट किया था, अटैक वाइज भी काफ़ी बेहतरीन सी और डिफेंस से भी काफ़ी मजबूत थी। लेकिन सिटी के पास काफ़ी ज़्यादा बड़े प्लेयर्स हैं और काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस वाले प्लेयर्स हैं और काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है कि आज के मैच में कॉन्फिडेंस साथ खेलेंगे, क्योंकि ये मैच होता है ना जो कम्युनिटी शील्ड वाला, ये ईयरली मैच होता है और ये, ये उन दो टीम के बीच मैच होता है जो एफए कप विनर की टीम के साथ और जो टाइटल यानी प्रीमियर लीग की जो डिपेंडिंग चैंपियन टीम रहती है ना उसके साथ। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा मुकाबला है, तो कहीं ना कहीं आपको सिटी पॉइंट टेबल के अनुसार मजबूत देखने को मिलेगी। दोनों टीम का हमने हेड टू हेड मैचेस देखे हैं। हेड टू हेड मैचेस में देखने को मिला है कि सिटी ने जब भी आर्सेनल का सामना किया है सिटी ने हमेशा मैच जीता है, लेकिन आर्सेनल ने इस टीम के सामने एक गोल पर मैच करने का एवरेज रखा है, लेकिन मैच को हारी ज़रूर है। दोनों टीम का हमने रिसेंट फॉर्म देखा है। रिसेंट वाइज देखा जाए तो Manchester City recently performance attacking wise काफ़ी शानदार दिया है, लेकिन डिफेंस को लेकर ये टीम कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देती है। वही चीज़ हमने हेड टू हेड में देखने को मिली, हेड टू हेड में भी गोल कंसीड कर देती है। और आर्सेनल का रिसेंट फॉर्म अटैक वाइज बहुत बेहतर है, प्लस डिफेंस भी इसका भी कहीं ना कहीं डाउन है, जो सिटी का अटैक को कहीं ना कहीं आज के मैच में गोल करने का चांसेस देगा। तो मुझे तो तीनों फॉर्मेट में सिटी एक बेटर टीम देखने को मिल रही है एज़ कंपेयर टू आर्सेनल, तो इसलिए मैं सिटी को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। फाइनल गाइज, अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच में कितने गोल होने चाहिए और इस मैच को कौन सी टीम जीतनी चाहिए। तो ऑब्वियसली मैं अपनी टीम का फेवर रखता हूँ MCI इस मैच में कम से कम तीन गोल तो करके देगी और इस मैच में आर्सेनल की तरफ से एक गोल आएगा या दो गोल भी आ सकते हैं। लेकिन मैं इस मैच को फिर भी एक हाई स्कोरिंग प्रेडिक्ट करके चला हूं इस मैच में थ्री वन। अब थ्री वन के प्रेडिक्शन के अनुसार क्या रहनी चाहिए हमारी इस मैच की टीम और किस किस प्लेयर को हमें अपनी टीम में लेकर चलना चाहिए और उनमें से किसको कैप्टन देना, किसको वाइस कैप्टन देना, ये सारी इन्फॉर्मेशन अब आपको दी जाएंगी। क्योंकि अब तक जो वीडियो में इन्फॉर्मेशन दी गई है ना वो टीम को लेकर दी गई कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी, कितना गोल स्कोर करेगी। लेकिन अब मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्लेयर्स को लेकर दूंगा कि कौन कौन से प्लेयर आज के मैच में इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए सबसे पहले मैनचेस्टर सिटी की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर स्टेट्स पर नज़र डालते हैं। उससे पहले आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो इसी वीडियो का टॉप के कमेंट में, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel का लिंक मिलेगा। इस मैच की जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आपको वहाँ पर दी जाएगी। और हाँ दोस्त, साथ में आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो इन्फॉर्मेशन आपके लिए इस चैनल पर हर रोज़ मिलती रहेगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर ऑन करना ताकि आपके पास नेक्स्ट टाइम वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना। ओके, तो चलिए अब देखते हैं पॉसिबल लाइनअप को। तो गाइज मैनचेस्टर सिटी की पॉसिबल लाइनअप आपको इस प्रकार देखने मिलेगी। Ederson as a goal keeping section में आपको देखने मिलेगा। देखो गोलकीपर तो मैं मैनचेस्टर सिटी का बिल्कुल भी आपके लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि आर्सेनल के सामने सिटी है और सिटी काफ़ी ज़्यादा अटैकिंग टीम है और अटैकिंग टीम है तो सीधी सी बात आर्सेनल का गोलकीपर टेस्ट होगा, तो उस कंडीशन में मैं इसलिए इनको नहीं लूँगा। ओके, अब हमें बात की करनी चाहिए इस टीम की तरफ जो आपको डिफेंडिंग सेक्शन में देखने मिले, मैनुअल अकांजी है, रूबिन डियास है, यहाँ से नाथन अके है और एक आपको जॉन स्टोनेस देखने को मिलेगा। देखो इन चार डिफेंडर में से आपके पास कम से कम तीन तो होने चाहिए। पहली चॉइस मैं अपनी टीम में स्टोनेस का रखूँगा, सेकंड चॉइस अकेंजी रखूँगा, थर्ड चॉइस नाथन अके रखूँगा। अगर आपको लगता है कि हेडर में एक गोल आ सकता है तो यहाँ से रूबिन डियास को भी रख सकते हो, या आपको लगता है कि एक लो स्कोरिंग मैच रहेगा तब इनको रख सकते हो, बल्कि मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। रोड्रिगुज हर्नांडीज ये आपके लिए बता दूं काफ़ी कम गोल आते हैं इसके, लेकिन जब भी गोल आता है काफ़ी बड़ा मैचेस में आते हैं और वैसे भी आज के मैच भी काफ़ी बड़ा है, तो कहीं ना कहीं लॉन्ग शॉट से गोल कर सकता है और एज ए सब्सटीट्यूट काफ़ी ज़्यादा गोल आते हैं इसके। अगर आज के मैच में स्टार्टिंग लाइनअप में ना रहे तो ग्रांड लीग में ट्राई कर लेना। ओके, फिर यहाँ से Bernardo Silva assist potential high है, गोल का भी चांसेस फिलहाल टाइम पर काफ़ी ज़्यादा दिख रहे हैं। जूलियन अल्वारेज रिसेंटली परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है और एकदम यंग एंड टैलेंटेड आप कह सकते हो। Argentina Argentina FIFA world cup जीती थी तो उसके स्क्वाड में था, यहाँ तक कि मैच भी खेला था और सिटी के लिए तो फिलहाल टाइम पर काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिया है। फिल फोडेन पिछले सीजन का इसी टीम की तरफ से सेकंड हाईएस्ट गोल टेकर था। जैक ग्रिलिश काफ़ी चांसेस क्रिएट करता है, असिस्ट का पोटेंशियल हाई रहता है, गोल का चांसेस कम रहते हैं, लेकिन ये डिफेंसिव पॉइंट अच्छा खासा दे जाता है। अर्लिंग हालांड, इसके बारे में जितना कम सब बोलूँगा उतना ही ठीक रहेगा, क्योंकि ये जितना बेटर प्लेयर है फिलहाल टाइम पर सिटी के लिए, इससे बेटर प्लेयर अटैकिंग पोजीशन पर आपको कोई देखने को नहीं मिलेगा। तो सीधी सी बात है, इस लाइनअप के अनुसार हमें किस किस प्लेयर को हम टीम में जगह देनी है। हालांड को लेना है, जूलियन अल्वारेज को रखना है और हमें अपनी टीम में defending side Manuel Akanji, John Stones, Nathan Ake, इनको भी रख के चलना है। फिल फोडेन अटैकिंग पोजीशन में खेलेगा तो इनको भी रखेंगे, क्योंकि इससे अटैक अर्सेनाल के सामने ये टीम काफ़ी ज़्यादा गोल करती है। ओके, अब यहाँ पर आपकी चॉइस है बर्नार्डो सिल्वा या नाथन अके, इन दो में से एक को ले सकते हो, वो आपकी चॉइस है आप किसको रखते हो। लेकिन मैं अपनी टीम में अटैकिंग पोजीशन के लिए बर्नार्डो सिल्वा को लेकर चलूँगा। पिछले सीजन कौन से प्लेयर ने इस टीम के लिए कितने गोल कितने असिस्ट किए वहाँ पर, मतलब यहाँ पर आपको सभी मेंशन किए गए हैं। जैसे कि मैं आपको एक प्लेयर्स का रिकॉर्ड बता देता हूँ। पिछले सीजन हालांड ने पैंतीस मैच खेले टीम के लिए और तैंतीस मैच में स्टार्ट किया, जब भी खेला नब्बे मिनट खेला और छत्तीस गोल किए और इसने आठ असिस्ट भी निकाले। तो इस तरह इसका रिकॉर्ड आप चेकआउट कर सकते हो एवरी प्लेयर्स। ओके, यहाँ पर एक प्लेयर्स का रिकॉर्ड है, काफ़ी ज़्यादा गोल स्कोर हैं, लेकिन मैं आपको बता दूँ वो नहीं खेलेगा, उसका नाम है रियाद महराज। हाँ, यहाँ पर ये, इसका आप ज़्यादा मेंशन मत रखना क्योंकि ये दूसरी टीम के लिए जा चुका है। तो दोस्त अब हम बात करते हैं अर्सेनाल की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर स्टेट्स पर। तो गाइस अर्सेनाल की तरफ से आपको लाइनअप में गोलकीपर लाइनअप ऐसे देखने मिलेगी, गोलकीपर में राम्स डाले देखने को मिलेगा। अब देखो गोलकीपिंग सेक्शन तो हमें इन्हीं लेके चलना, डिफेंडिंग सेक्शन में चिन चैंग को रख सकते हो, एक पहली चॉइस रखूंगा, बाकी यहाँ पर मैं किसी भी डिफेंडर को सजेस्ट नहीं करूँगा। अगर हेडर में गोल आ सकता है सालिबा का आ सकता, वरना चांसेस आर लेस की डिफेंडिंग सेक्शन में इससे बेहतर कोई प्लेयर्स है, इनमें से मैं ना सजेस्ट करूंगा। ओके, मार्टिन ओडिगार्ड रखेंगे, obviously top five goal taker पिछले सीजन का। Declan Rice recent new signing इस टीम के लिए और डिफेंसिव वर्क अच्छा करेगा, बिना गोल के कम से कम बीस पच्चीस पॉइंट तो आराम से दे जाएगा। काई हावर्ट्ज है, सिटी के सामने इतना अच्छा नहीं खेलता तो इसलिए सजेस्ट नहीं करूँगा। बुकायो साका है, ऑब्वियसली एक टॉप क्लास परफॉर्मेंस करने वाला प्लेयर्स है, रिसेंटली परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है। नकीटे है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। गैब्रियल मार्टिनेली जो बिना गोल के पॉइंट भी खास अच्छा खास देता, प्लस ये डिफेंसिव वर्क भी अच्छा कर लेता, गोल का चांसेस बनाए रखता है। देखो सीधी सी बात है, इस लाइनअप के अनुसार हमें कम तीन चार प्लेयर्स को लेकर चलना, इन्हीं प्लेयर्स को हम दो तो कन्फर्म है, सेकंड में थर्ड में हमारे पास गोलकीपर है, चौथा प्लेयर्स हम या तो डेक्लन राइस रखेंगे या हावर्ड्स रखेंगे। अगर आप इनमें से नहीं रखना चाहते तो चिनचेंको या सालिबा। देखो सालिबा हेडर वाइज काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, चिनचेंको क्रॉसेस निकाल सकता है, असिस्ट कर सकता है, बिना गोल को पॉइंट दे सकता है, तो ये इसका पास पोटेंशियल है। हर एक प्लेयर्स का यहाँ पर आपको स्टेट्स मेंशन किए गए हैं कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल टीम के लिए और कितना असिस्ट निकाले हैं। जैसे कि मैं आपको एक प्लेयर्स का रिकॉर्ड दिखा देता हूँ। यहाँ पर बुकायो साका इस टीम के लिए पिछले सीजन अड़तीस मैच खेले, सैंतीस मैच में स्टार्ट किया, जब भी खेला ऑलमोस्ट नब्बे मिनट खेला, चौदह गोल किए और इसने ग्यारह असिस्ट भी निकाले। गोल पोटेंशियल हाई है, असिस्ट पोटेंशियल हाई है, तो इनको लेकर चलना है। ओके, बिना गोल के पॉइंट दे जाता है। तो इस तरह आप हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स को रीड आउट कर सकते हो। और हाँ, इस मैच जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेगी। Telegram Channel का लिंक टॉप के कमेंट, वीडियो के डिस्क्रिप्शन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। काफ़ी कम टाइम होने के कारण ये वीडियो को यहीं पर रोका गया है। वीडियो में जितनी इन्फॉर्मेशन दी गई है ना, वो आपको एक बेहतर टीम बनाने के लिए दी गई है, ताकि आप इस वीडियो के ज़रिए आप अपनी टीम को अच्छे से क्रिएट कर पाओ। लेकिन फिर भी कोई डाउट रहेगा तो आप मेरे Telegram Channel पर आइए और वहाँ पर मुझे मैसेज करिए कि आपको यहाँ पर कहीं कहीं कमी लगी है, तो मैं कोशिश करूँगा आपको बताने की। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.